जय हिंद। तो आप सभी को प्यार भरा गुड मॉर्निंग। तो आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। तो आज हम लोग 19 और 20 फरवरी यानी दो दिन का करंट अफेयर का क्लास जो है आज हम लोग देखेंगे, ठीक है। क्योंकि आपको 19 फरवरी का क्लास जो है नहीं हो पाया था, उसके लिए माफ़ी चाहते हैं। तो आज हम लोग दो दिन का करंट अफेयर का क्लास देखेंगे, ठीक है। और आपको क्लास पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर देंगे, चैनल पर पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे और दोस्तों के साथ भी शेयर करेंगे। और इस क्लास का पीडीएफ जो है आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा और टेलीग्राम चैनल चैनल का लिंक जो है इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहां से जाके ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है। और, और इस क्लास का जो है, इस क्लास का आप अपना राय जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर देंगे कि आपको क्लास कैसा लगा। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आपको 18 फरवरी को कौन सा होमवर्क दिया गया था। देखिए क्या है प्रश्न कि हाल ही में ICC under 19 men's cricket world cup किसने जीता, यानी ICC under 19 men's cricket world cup जो है कौन सा देश जीता है। तो इसका जो आंसर होगा आपको ऑस्ट्रेलिया होगा। क्या होगा? ऑस्ट्रेलिया। किसको हरा के जीता है? तो भारत को। भारत को हराकर जीता है कौन? तो ऑस्ट्रेलिया जीता है। और यह मैच जो है आपको कहाँ हो रहा था? Under 19 men's cricket world cup. तो यह जो है आपको साउथ अफ्रीका, ये भी याद, याद रखेंगे आप कि साउथ अफ्रीका में यह जो है आपको मैच हो रहा था, ठीक है। अब उसके बाद देखते हैं फर्स्ट प्रश्न को। फर्स्ट क्या कहता है कि हाल ही में मुख्यमंत्री विश्वकर्मा पेंशन योजना किसने प्रारंभ किया, यानी कौन से राज्य सरकार जो है मुख्यमंत्री विश्वकर्मा पेंशन योजना प्रारंभ किया है। तो इसका आंसर क्या होगा? राजस्थान। क्या होगा आंसर? राजस्थान। और राजस्थान में अगर हम बात करेंगे तो अभी आ, क्या बोलते हैं, मुख्यमंत्री जो है भजन लाल शर्मा याद रखना है। भजन लाल शर्मा क्या है? मुख्यमंत्री हैं। और कलराज मिश्र, ठीक है, कौन है? कलराज मिश्र कौन है? तो आपको राज्यपाल हैं, ठीक है। कलराज मिश्र राज्यपाल हैं। उसके अलावा अगर हम राजस्थान में बात करेंगे तो इसका गठन उन्नीस सौ उनचास को हुआ। उन्नीस सौ उनचास को इसका गठन हुआ, यानी भारत जब आज़ाद हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्र हुआ, उसके बाद दो साल बाद जो है राजस्थान का गठन हुआ था, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे 25 लोकसभा सीट है। 25 क्या है? लोकसभा सीट है, 10 राज्यसभा सीट है और 200 याद रखना यहाँ पे विधानसभा सीट है। 200 क्या है? विधानसभा सीट है। और राजस्थान से होके कर्क रेखा गुजरता है, ठीक है। ये भी बात याद रखेंगे कि राजस्थान से होके क्या, तो कर्क रेखा गुजरता है। ऐसे कर्क रेखा आपको 8 राज्य से होके गुजरता है, गुजरात, राजस्थान, एमपी, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, 8 राज्य, ठीक है। तो ऐसे भी आप याद रखेंगे क्योंकि एग्जाम में आपको पूछ-, पूछा जाता है कि कर्क रेखा भारत के कितने राज्य से होके गुजरता है, तो 8 राज्य से। उसमें एक राज्य कौन सा है? तो आपको राजस्थान है।
नेक्स्ट है आपको सेकंड प्रश्न। सेकंड क्या है? सेकंड है, हाल ही में इसरो ने मौसम उपग्रह इनसेट थ्री डी एस को किससे लॉन्च किया है? तो देखिए इसका आंसर क्या होगा? G S L V F fifteen होगा। क्या होगा? देखिए G S L V F fourteen, ठीक है, G S L V F fourteen इसका आंसर होगा। और एक्सपोसैट किससे लॉन्च किया गया था? तो P S L V, P S L V C fifty eight, ये आपको बिहार मद्य निषेध दरोगा के एग्जाम हुआ था, उसमें यह प्रश्न पूछा गया था। और चंद्रयान थ्री किससे? L V M three M four से, L V M three M four. और Aditya L one P S L V C fifty seven से, ठीक है। अब उसके बाद है थर्ड प्रश्न। देखिए थर्ड क्या कहता है? थर्ड है आपको कि हाल ही में अंठानवे ज्ञानपीठ पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? यानी अंठानवे, अंठानवे ज्ञानपीठ पुरस्कार से किसको सम्मानित किया गया है? तो देखिए इसका जो आंसर होगा आपको गीतकार गुलजार और जगत गुरु, जगत गुरु राम भरद्वाचार्य। यानी इसका आंसर क्या होगा? ए और बी, ए और बी नहीं, ए और सी होगा यहाँ पे, ए और सी, ठीक है, ए और सी दोनों होगा, ठीक है। गीतकार गुलजार और जगत गुरु राम भरद्वाचार्य इसका आंसर होगा, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात करेंगे संतानवे कि संतानवा किसको दिया गया, तो ये जो दिया गया था दामोदर मौजे को, दामोदर मौजे, याद रखना है, दामोदर मौजे को कौन सा दिया गया? तो आपको संतानवे ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया। और इसमें जो है आपको ग्यारह लाख रुपया पुरस्कार दिया जाता है। कितना दिया जाता है? ग्यारह लाख जो है आपको पुरस्कार दिया जाता है। और दादा साहब फाल्के अवार्ड जो है, दादा साहब अभी आपको दो दिन पहले ही आपको बताए थे कि दादा साहब फाल्के अवार्ड में दस लाख से लेकर, यानी दस लाख पहले था, अब कितना कर दिया? पंद्रह लाख, यानी पाँच लाख रुपया आपको इनामी राशि आपको बढ़ा दिया गया है। तो ये भी बात आप याद रखेंगे। और ज्ञानपीठ पुरस्कार में कितना दिया जाता है? तो ग्यारह लाख रुपया दिया जाता है। उसके अलावा और भी अगर हम बात करेंगे तो इसमें जो है आपको एक के पी, के पी पी नोबियार जो पुरस्कार मिला है वो मिला है एस सोमनाथन जी को। ये भी आप याद रखेंगे, ये भी इम्पोर्टेंट प्रश्न है। सोमनाथन जो आपको इसरो के प्रमुख हैं, इनको क्या मिला है? के पी पी नाम्बियार, ठीक है, पुरस्कार मिला है। उसके अलावा wild life, wild life photographer of the year जो मिला है नीमा सरीखानी, ये भी आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये दोनों प्रश्न आप याद रखेंगे। उसके अलावा ज्ञानपीठ पुरस्कार भी याद रखेंगे, ठीक है। यानी के पी पी नाम्बियार पुरस्कार किसको मिला? एस सोमनाथन। और wild life photographer of the year Nima Sarikhani, ठीक है। अब उसके बाद है आपको फोर।
फोर, ठीक है। फोर क्या है, हाल ही में पहला फ्रेंच फिल्म फेस्टिवल कहाँ प्रारंभ हुआ है? यानी पहला फ्रेंच फिल्म फेस्टिवल जो है कौन सा शहर में हुआ है? तो देखिए इसका जो आंसर होगा आप कलकत्ता होगा। क्या होगा? कलकत्ता। कलकत्ता किसका राजधानी है? तो पश्चिम बंगाल का, पश्चिम बंगाल का राजधानी है। और पश्चिम पश्चिम बंगाल में अगर हम बात करेंगे तो इसका गठन जो है 26 जनवरी 1950 को हुआ। और आप कमेंट करके बताएंगे कि असम का गठन जो है कब हुआ, असम का गठन कब हुआ, ये आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। उसके अलावा कलकत्ता में अगर हम बात करेंगे तो मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी और सीवी आनंद बोस क्या हैं तो आपको राज्यपाल हैं। उसके अलावा पश्चिम बंगाल में अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे लोकसभा सीट जो है आपको बयालीस है। बयालीस क्या है? लोकसभा सीट है। सोलह यहाँ पे राज्यसभा सीट, सोलह क्या है? राज्यसभा सीट है। और दो सौ चौरानवे याद रखना है यहाँ पे विधानसभा सीट है। दो सौ चौरानवे क्या है? विधानसभा सीट है, ठीक है। और यहाँ पे विधान परिषद सीट नहीं है, क्योंकि विधान परिषद सीट जो है आपको सिर्फ छः राज्य में है, जैसे बिहार, बिहार हो गया, बिहार, यूपी, महाराष्ट्र, ठीक है, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और एक है कर्नाटका, ठीक है। अब उसके बाद है आपको फाइव। फाइव क्या है? फाइव है कि हाल ही में कौन सा देश मध्य पूर्व में dream of the desert train launch करेगा? यानी कौन सा देश जो है मध्य पूर्व में जो है आपको dream of the desert train launch करेगा? तो इसका आंसर क्या होगा? सऊदी अरब। क्या होगा? सऊदी अरब। और सऊदी अरब का राजधानी कहाँ है? रियाद। सऊदी अरब का राजधानी है रियाद। और यहाँ जो है अल मुहद अल हिंदी नौसेना का अभ्यास होता है किसके बीच? भारत और सऊदी अरब के बीच। ये भी आपको इम्पोर्टेंट है कि आपको एग्जाम में इस तरह से क्वेश्चन पूछ देगा कि अल मुहद अल हिंदी नौसेना का जो एक्सरसाइज या अभ्यास होता है वो किसके बीच होता है? तो भारत और सऊदी अरब के बीच होता है, ठीक है। अब उसके बाद है आपको सिक्स। देखिए सिक्स क्या कहता है? सिक्स है कि हाल ही में किस देश ने समलैंगिक विवाह को वैध बनाया है? तो समलैंगिक विवाह को वैध कौन सा देश बनाया है? तो ग्रीस। याद रखना है ग्रीस जो है आपको समलैंगिक विवाह को वैध बनाया है। नेक्स्ट है आपको सेवन। सेवन है हाल ही में किस राज्य में तीन दिवसीय नागी पक्षी महोत्सव शुरू हुआ? यानी कौन सा राज्य जो है उसमें नागी पक्षी महोत्सव शुरू हुआ है? तो इसका आंसर क्या होगा? बिहार। यानी बिहार में नागी पक्षी महोत्सव शुरू हुआ है। ये आपको इम्पोर्टेंट प्रश्न है बिहार के एग्जाम के लिए, वी वी आई है, बिहार के एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बिहार में भी बहुत सारे एग्जाम है, जैसे Bihar S S C inter level का हो गया, फिर सिविल कोर्ट का हो गया, है ना। उसके अलावा अगर हम बात करेंगे तो अभी 25 तारीख को मेंस का एग्ज़ाम है बिहार दरोगा का, फिर उसके बाद मद्य निषेध का होगा। ये सभी एग्ज़ाम में आपको इस तरह का प्रश्न आपको पूछा जा सकता है, ठीक है। तो आप याद रखेंगे इस प्रश्न को।
उसके अलावा विधानसभा का है। तो ये सभी जो एग्जाम में इस तरह का प्रश्न पूछा जा सकता है, तो आप इस प्रश्न को याद रखेंगे, ठीक है। बिहार में अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे किसका किसका सरकार है, तो आपको जदयू और बीजेपी का सरकार है। और मुख्यमंत्री कौन है, तो आपको नीतीश कुमार जी हैं। और राज्यपाल, सॉरी राज्यपाल, हाँ राज्यपाल जो हैं आपको राजेंद्र विश्वनाथ अरलेकर जी हैं। और उप मुख्यमंत्री दो हैं, एक हैं आपको सम्राट चौधरी और दूसरा है विजय सिन्हा, ठीक है। कौन कौन है, सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा। उसके अलावा बिहार में अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे 40 लोकसभा सीट है, 16 राज्यसभा सीट है और 243 याद रखना यहाँ पे विधानसभा सीट है। 243 क्या है, विधानसभा सीट। और 75 याद रखना यहाँ पे विधान परिषद सीट है। 75 क्या है, विधान परिषद सीट है, ठीक है। और इसका गठन कब हुआ, इसका गठन जो है आप कमेंट करके बताएंगे, ठीक है, इसका गठन कब हुआ। अब उसके बाद है आपको एट प्रश्न। एट क्या कहता है कि हाल ही में 100% घरेलू नल जल कनेक्शन हासिल करने वाला उत्तर पूर्वी राज्य कौन सा बना है। ऑप्शन क्या है, मिजोरम है, फिर उसके बाद है असम, त्रिपुरा और अरुणाचल प्रदेश। तो इसका आंसर क्या होगा, अरुणाचल प्रदेश। क्या होगा, अरुणाचल प्रदेश होगा, ठीक है। और अरुणाचल प्रदेश में अगर हम बात करेंगे, अरुणाचल प्रदेश में तो देखिए अरुणाचल प्रदेश का गठन हुआ उन्नीस सौ सतासी में, उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ सतासी में आपको अरुणाचल प्रदेश का यानी 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को इसका गठन हुआ। और पेमा खांडू मुख्यमंत्री हैं। और केटी परनाइक कौन है, तो आपको राज्यपाल। केटी परनाइक कौन है, तो आपको राज्यपाल हैं, ठीक है। और यहाँ जो है अरुणाचल प्रदेश में आपको एक आदि केकिर, जो अदरक का एक प्रजाति है, ठीक है, आदि केकिर को क्या मिला है, जीआई टैग मिला है। और वांचो शिल्प को, देखिए वांचो शिल्प को क्या मिला है, जीआई टैग मिला है। वांचो शिल्प और आदि केकिर क्या मिला है, जीआई टैग मिला है। तो इतना बात जो है आपको अरुणाचल के बारे में याद रखना है। और भी अरुणाचल में बात करेंगे तो यहाँ पे 60 जो है लोकसभा सीट है और दो क्या है, सॉरी 60 यहाँ पे विधानसभा सीट है, दो लोकसभा सीट है और एक राज्यसभा सीट है। अब उसके बाद है आपको नाइन। नाइन क्या है, द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के लोकतंत्र सूचकांक 2023 में भारत को कौन सा स्थान मिला है। तो देखिए इसका जो आंसर होगा आपको होगा इकतालीसवां। क्या होगा, इकतालीसवां, यानी द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के लोकतंत्र सूचकांक 2023 में भारत को कौन सा स्थान मिला है, तो इकतालीसवां। और पहला स्थान पे कौन है, तो पहला है आपको नॉर्वे, नॉर्वे। और नॉर्वे का राजधानी आप कमेंट करके बताएं कि नॉर्वे, नॉर्वे का राजधानी क्या है। और सेकंड स्थान पे है न्यूजीलैंड और थर्ड पे है आइसलैंड, ठीक है। थर्ड पे कौन है, आइसलैंड है, आइसलैंड।
सेकंड पे है न्यूजीलैंड। और भारत कौन सा स्थान पे है? तो इकतालीसवें स्थान पे है। उसके अलावा और भी अगर हम बात करेंगे तो इंडिया जो है पासपोर्ट इंडेक्स में कौन सा स्थान पे है? तो अस्सी स्थान पे है। पहला स्थान पे है ए, क्या बोलते हैं जापान, सेकंड पे है सिंगापुर। उसके अलावा भुखमरी में जो है एक सौ ग्यारह है भारत का स्थान, एक सौ ग्यारह भुखमरी में है। और ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में फोर्थ स्थान पे है, ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में। और वैश्विक नवाचार में बात करेंगे तो चालीस स्थान पे, कौन सा? चालीस स्थान पे है वैश्विक नवाचार सूचकांक में, ठीक है। नेक्स्ट है आपको टेन। टेन क्या कहता है कि हाल ही में देखिए, हाल ही में नौवे रायसीना डायलॉग में किस देश के प्रधानमंत्री मुख्य अतिथि होंगे? तो देखिए इसका आंसर क्या होगा? ग्रीस। क्या होगा? ग्रीस होगा इसका आंसर। अब उसके बाद है आपको देखिए, और ग्रीस में देखिए ग्रीस के पीएम कौन है? देखिए ग्रीस के अगर प्रधानमंत्री अगर हम बात करेंगे तो मित्सो, मित्सोताकिस, मित्सोताकिस जो है आपको ग्रीस के प्रधानमंत्री हैं। और ये जो होगा कहाँ होगा? तो आपको नई दिल्ली में, यानी नौवे रायसीना डायलॉग कहाँ होगा? तो आपको नई दिल्ली में होगा। और अतिथि कौन है? तो मित्सो का, सॉरी, मित, मित्सोताकिस हैं, ठीक है। अब उसके बाद है आपको ग्यारह। देखिए ग्यारह क्या कहता है? ग्यारह है आपको कि हाल ही में विश्व व्हेल दिवस कब मनाया गया, यानी विश्व व्हेल दिवस कितना तारीख को मनाया गया है? तो इसका आंसर क्या होगा? अठारह फरवरी। अठारह फरवरी को विश्व व्हेल दिवस मनाया गया है, ठीक है। उसके अलावा फरवरी में अगर हम बात करेंगे तो दो फरवरी को विश्व आर्द्र भूमि है। विश्व आर्द्र भूमि दिवस कितना तारीख को? दो फरवरी को। और चार फरवरी को है विश्व कैंसर दिवस। विश्व कैंसर दिवस कितना तारीख को है? तो आपको चार फरवरी को है, ठीक है। अब उसके बाद है आपको बारह। बारह क्या कहता है कि हाल ही में कौन सा देश दुनिया का पहला लकड़ी का उपग्रह लॉन्च किया है? यानी कौन सा देश जो है आपको दुनिया का पहला लकड़ी का उपग्रह लॉन्च किया है? तो इसका आंसर क्या होगा? जापान, ठीक है। क्या होगा? जापान इसका आंसर होगा, यानी बारह का बी, ठीक है। और जापान के प्रधानमंत्री कौन है? तो फुमियो किशिदा, याद रखना है, फुमियो किशिदा जापान के प्रधानमंत्री हैं और इसका राजधानी टोक्यो है। और दो हज़ार बीस का जो ओलंपिक खेल हुआ था वो कहाँ हुआ था? तो टोक्यो में हुआ था। और दो हज़ार चौबीस वाला कहाँ होगा? तो फ्रांस की राजधानी पेरिस में होगा। और दो हज़ार अट्ठाईस वाला लॉस एंजल्स जो अमेरिका में है, ठीक है।
और उसके बाद जो 2032 वाला होगा वो आपको ब्रिस्बेन, ठीक है, ब्रिस्बेन यानी इंग्लैंड में होगा। तो ये चार जो है क्रम आपको याद रखना है, क्योंकि एग्जाम में इस, इससे क्रम में पूछ देता है कि आपको डायरेक्ट ऐसे पूछेगा कि 2028 वाला ओलंपिक खेल जो है कहाँ होगा या फिर 2032 वाला ओलंपिक खेल कहाँ होगा, है ना। तो आप याद रखेंगे इस बात को, ठीक है। और 2020 में जो ओलंपिक खेल हुआ था उसमें गोल्ड मेडल कौन जीते थे? तो आपको नीरज चोपड़ा याद रखना, ये आपको इम्पोर्टेंट प्रश्न है कि नीरज चोपड़ा 2020 में जो ओलंपिक खेल हुआ था उसमें यह जो है आपको अवार्ड जीते थे 7 अगस्त को। कितना? 7 अगस्त। अब बीस भाला फेंक दिवस कितना तारीख को मनाया जाता है? तो 7 अगस्त को ही, 7 अगस्त को। कितना मीटर भाला फेंके थे? तो 87.85, ठीक है, 87.85, ठीक है। अब उसके बाद है आपको, और सबसे पहले अगर आप बात करेंगे, सबसे पहले गोल्ड मेडल ओलंपिक में कौन लाए थे? तो अभिनव बिंद्रा, अभिनव बिंद्रा जी लाए थे, अभिनव बिंद्रा। ये जो खेल हुआ था कहाँ हुआ था ओलंपिक? तो चाइना में हुआ था, चाइना में। और 20 मीटर एयर पिस्टल में इन्होंने गोल्ड मेडल जीते थे। नेक्स्ट है आपको तेरह, तेरह क्या कहता है? तेरह हाल ही में जारी मुख्यमंत्रियों की लोकप्रियता रेटिंग में कौन शीर्ष पर है, यानी जारी लुक, सॉरी मुख्यमंत्री की लोकप्रियता। तो इसका आंसर है होगा नवीन पटनायक। क्या होगा? नवीन पटनायक। और ये कहाँ के मुख्यमंत्री हैं? तो उड़ीसा के, उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक जी। और प्रोफेसी, प्रोफेसर गणेशी लाल कौन है? तो आपको सॉरी गणेशी लाल पहले थे, अभी हैं रघुवर दास, रघुवर दास हैं। कौन है? रघुवर दास, ठीक है। और इसका गठन कब हुआ? 1936 में उड़ीसा का गठन हुआ, 1936 में। और यहाँ पे 21 लोकसभा सीट है, 10 राज्यसभा सीट है, एक सौ सैंतालीस याद रखना है यहाँ पे विधानसभा सीट है, ठीक है। उड़ीसा में कितना विधानसभा सीट है? तो एक सौ सैंतालीस है। नेक्स्ट है आपको फोर्टीन, फोर्टीन है, हाल ही में मोदी जी कहाँ श्री कल्कि धाम का शिलान्यास करेंगे? यानी मोदी जी यानी भारत के जो प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी, वो आपको कहाँ जो है कल्कि धाम का शिलान्यास करेंगे? तो इसका आंसर क्या होगा? संभल में, ठीक है। क्या होगा? संभल में इसका आंसर होगा, ठीक है। और नीति आयोग का देखिए, नीति आयोग के प्रमुख कौन होते हैं? तो ये जो होते हैं आपको भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। और नीति आयोग कब बना? तो आपको 2015 में, क्योंकि 2015 में योजना आयोग खत्म हुआ, उसके बाद कौन बना? तो नीति आयोग, ठीक है, नीति आयोग।
अब उसके बाद है आपको फिफ्टीन। फिफ्टीन क्या कहता है, देखिए फिफ्टीन कहता है कि हाल ही में किसे Lokmat Maharashtrian of the year 2024 में स्पेशल अवार्ड मिला, यानी किसको मिला? तो इसका आंसर होगा ईशा अंबानी। क्या होगा? ईशा अंबानी को। और यह जो है आपको मुकेश अंबानी की बेटी है, ठीक है। यानी Lokmat Maharashtrian of the year 2024 में स्पेशल अवार्ड जो मिला है वो किसको मिला है? तो ईशा अंबानी जी को मिला है। नेक्स्ट है आपको ये देखिए, यह जो प्रश्न है आपको क्या है, होमवर्क है। क्या है? होमवर्क है। और इस प्रश्न को क्या करना है आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके इसका आंसर आपको देना है, ठीक है। तो चलिए क्लास आज इतना ही। पंद्रह क्वेश्चन का ही सीरीज था, दो दिन का, ठीक है। और यह जो है आपको पंद्रह का पंद्रह क्वेश्चन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो आप सभी प्रश्न को याद रखेंगे, ठीक है। और अपना जो है राय क्लास के बारे में ज़रूर देंगे कि आपको क्लास कैसा लगा, और आपको क्लास अगर पसंद आएगा तो लाइक कर देंगे और दोस्तों के साथ भी शेयर करेंगे, और चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।